Hi everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। फ्रेंड्स, आज मैं लाई हूं ब्रेड और प्याज से बनने वाला बहुत ही क्रिस्पी चटपटा नाश्ता। लॉकडाउन में सभी का कुछ न कुछ खाने का मन होता है, चटपटा, सुबह हो या फिर शाम हो। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे दो नाश्ते की रेसिपी शेयर करूंगी और बहुत ही कम सामान के साथ, बहुत ही कम टाइम के साथ। तो चलिए बनाते हैं। और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल को भी प्रेस कीजिए। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे दो तरह के नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ब्रेड से ही बनेगा और बहुत ही Crispy Tasty बनेगा। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं चार ब्रेड के स्लाइसेस। तो मैंने वाइट ब्रेड ली है, तो आपके पास ब्राउन ब्रेड है तो वो भी ले सकते हैं, बट अगर आप वाइट ब्रेड लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो अब हम ब्रेड के स्लाइस के जो ये किनारे हैं इनको कट कर देंगे, इनको हम निकाल देते हैं। इस नाश्ते में हमें ब्रेड के एजेस नहीं चाहिए तो इसे हम निकाल देंगे, क्योंकि इसके जो एजेस होते हैं थोड़े से हार्ड होते हैं। तो देखिए मैंने इसको इस तरह से कट कर दिया है। इसी तरह से हम अपने सारे स्लाइस तैयार कर लेते हैं। अब देखिए ब्रेड के जो एजेस हैं इनको मैंने कट कर लिया है। अब ब्रेड को मैं साइड में रख दूंगी और यहाँ पे जो इसके एजेस बचे हुए हैं इनको हम अलग रख देंगे और इनको आप फेंकिएगा नहीं, इनका यूज़ आप ब्रेड क्रम्स बनाने में कर सकते हैं। और अब देखिए यहाँ पे मैंने पांच इस तरह से छोटे साइज़ के प्याज ले लिए हैं और इन्हें मैंने छील के धुल लिया है। तो अब हम इन्हें कट करेंगे। तो कट कैसे करना है, देखिए इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में इसे कट करना है, बट इसे लंबाई में कट करना है। तो इस तरह से हम इन्हें कट कर लेते हैं। और देखिए आपके पास जो भी प्याज है आप ले सकते हैं, छोटा है या बड़ा है। बड़ा है तो उसे भी आप इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट करिएगा, क्योंकि हमें इसके बड़े पीसेस नहीं चाहिए। और देखिए एक प्याज मैंने कट कर लिया है। तो इसी तरह से मैं सारे प्याज को कट कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने पाँच पीस लिए थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप चॉपर से प्याज को चॉप ना करें, क्योंकि उस कंडीशन में प्याज बहुत ही ज़्यादा मैशी हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से प्याज को कट करना है। अब हम इसे डाल देंगे एक मिक्सिंग बॉल में। फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे हम इस प्याज को इस तरह से हाथों से क्रम्बल करेंगे ताकि इसका हर एक पीस अलग हो जाए और इसके लच्छे लच्छे से दिखने लगे अलग अलग। तो देखिए इस तरह से हमें इसको करना है। तो अब यहाँ पे हम इसमें मिक्स करेंगे कुछ मसाले।
तो हम यहाँ पे मिक्स कर रहे हैं, देखिए, चौथाई चम्मच जीरा पाउडर और अब यहाँ पे मिक्स कर देते हैं इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। तो मिर्च आप अपने हिसाब से थोड़ा कम या फिर थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं और जो भी मिर्च आपको नहीं पसंद है उसे आप स्किप कर दीजिए। तो मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ, मिर्च पाउडर की जगह आप काली मिर्च का पाउडर भी यूज कर सकते हैं, तो उससे बच्चे भी खा लेंगे उस नाश्ते को और बहुत ही अच्छी रहती है काली मिर्च। साथ ही मिक्स कर देंगे इसमें आधा टीस्पून चाट मसाला और चौथाई टीस्पून गरम मसाला। अब हम यहाँ पे मिक्स करेंगे एक देखिए बड़े साइज़ की हरी मिर्च थी, उसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। साथ ही हरा धनिया मिक्स करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देते हैं और देखिए स्टफिंग हमारी कितनी अच्छी लग रही है। और अभी इसमें एक दो चीज़ें और मैं डालूँगी। तो फ्रेंड्स नमक अभी तक मैंने डाला नहीं है, तो सबसे पहले इसमें नमक डाल देते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालिएगा। अब इसको मिक्स कर देते हैं और नमक आप यहाँ पे लास्ट में ही मिक्स करें, क्योंकि शुरुआत में मिक्स करेंगे तो इसमें पानी रिलीज़ होगा। और अब एक ज़रूरी बात, यहाँ पे हमें बाइंडिंग चाहिए, तो बाइंडिंग के लिए आप यहाँ पे एक इस तरह से छोटे साइज़ का आलू मिक्स करें, उबला हुआ मैश करके। तो नहीं तो आप यहाँ पे दो से तीन टेबलस्पून पोहा भी मिक्स कर सकते हैं। बट आलू का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चे भी बहुत ही मन से खा लेते हैं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे आलू मिक्स किया है। नहीं तो ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं मिक्स करना चाह रहे हैं तो आप इस तरह से ही बना सकते हैं बिना आलू मिक्स किए। बट पोहा तो आपको मिक्स करना होगा क्योंकि हमें बाइंडिंग चाहिए होती है। तो देखिए हमारी जो स्टफिंग है इस तरह से बन गई है। फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही जो घंटी का बटन होगा उसको भी ज़रूर प्रेस करें। तो अब देखिए जो हमारे ब्रेड के स्लाइस हैं उसे हम इस तरह से बेल लेते हैं, बेलन से बहुत ही पतला बेलना है इस तरह से। तो फ्रेंड्स अगर ब्रेड फ्रेश होगी तो बिल्कुल भी नहीं टूटेगी बेलने पे, और आप यहाँ पे फ्रेश ब्रेड का ही यूज़ करें। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे बेल लिया है और अब इसके जो एजेस हैं अनइवन हो गए हैं, इन्हें हम इस तरह से नाइफ से कट कर देंगे। और हमारा देखिए इस तरह से एक पीस तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हम अपने सारे पीस बेल के तैयार कर लेंगे, फिर आपको दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने चारों पीस इस तरह से बेल लिए हैं और अब आगे देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो स्टफिंग है इसमें हम मिक्स कर देते हैं दो से तीन टेबलस्पून हरी मटर। तो यहाँ पे मैंने इसे बॉयल किया है, इसके बाद मैंने ऐड किया है। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप ना मिक्स करें, तो अगर हो तो ज़रूर मिक्स करें।
इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत ही अच्छा लगता है स्नैक खाने में। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसे मिक्स कर दिया है। ये टोटल ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसे मिक्स ही करें। तो देखिए अब हमारी स्टफिंग तैयार है। तो अब हम बनाते हैं नाश्ता। तो यहाँ पे देखिए मैंने पानी लिया है एक छोटी सी कटोरी में। अब हम यहाँ पे एक ब्रेड का पीस लेते हैं और पानी को इस तरह से इसके एजेस पे लगा देंगे और अच्छे से लगाइएगा। तो आपके पास अगर ब्रश है तो इस तरह से ब्रश से लगा दीजिएगा और साइड में लगाना है, बस सेंटर में बिल्कुल नहीं लगाना है, तो जिससे हमारे जो एजेस हैं थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो अब यहाँ पे हम थोड़ी सी स्टफिंग इसके सेंटर में इस तरह से रखेंगे और स्टफिंग को बहुत ज़्यादा नहीं रखना है वरना साइड से निकलेगी। तो देखिए अब इसे फोल्ड कर देते हैं और अब इसे अच्छे से स्टिक कर देंगे। स्टफिंग को अंदर करते हुए इसे हम चिपका देते हैं और पानी लगा है तो इसकी वजह से हमारा जो समोसा है बहुत ही अच्छे से चिपक जाएगा। देखिए ब्रेड बहुत ही अच्छे से चिपक जाती है। और कहीं कहीं पे अगर नहीं लगा है पानी, नहीं चिपक रहा है तो आप वहाँ पे थोड़ा सा पानी इस तरह से लगा सकते हैं दोबारा से और उसे अच्छे से चिपका दीजिए। तो आपको यहाँ पे स्लरी बनाने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह से पानी से ही बहुत अच्छे से चिपक जाता है। और अब इसके जो साइड्स हैं थोड़े से अनइवन हो गए हैं तो इनको हम नाइफ से कट कर देंगे, इस तरह से ठीक कर देते हैं। तो इस तरह से आप बना सकते हैं इस नाश्ते को, बहुत ही क्रिस्पी लगता है और इसे जब आप फ्राई करेंगे तो बिल्कुल भी खुलेगा नहीं जब आप इस तरह से चिपकाएंगे। और देखिए एक तैयार हो गया है। तो इस तरह से हम अपने सारे बना लेते हैं। तो देखिए अब हमने ये सारे बना लिए हैं, बट इन्हें फ्राई कैसे करना है वो भी देख लेते हैं। इससे पहले हम एक स्लरी बनाएंगे। तो स्लरी के लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ टेबल स्पून लिया है कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप मैदा भी ले सकते हैं। साथ ही हमने थोड़ा सा इसमें नमक डाला है, एक पिंच के करीब। साथ ही मैंने एक पिंच यहाँ पे चिली फ्लेक्स ऐड किया है, यानी कुटी हुई लाल मिर्च। आप लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं इसमें। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी इसमें मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से मिला देते हैं इस तरह से। तो अब हमें यहाँ पे थोड़ा सा पानी इसमें और मिक्स करना है क्योंकि हमें बहुत ही पतली स्लरी चाहिए होगी इसकी। तो देखिए इस तरह से हमें इसकी स्लरी बनानी है और अब हमारी जो स्लरी है तैयार है। तो चलिए आगे का स्टेप देखते हैं। तो अब मैंने देखिए कढ़ाई में तेल को गर्म कर लिया है अच्छे से। तो यहाँ पे तेल बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए और इस तरह से हम अपने जो समोसे हैं इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो इन्हें हाई हीट पे फ्राई करना है और अगर आपने हीट लो या फिर मीडियम रखी तो जो ब्रेड है तेल को एब्जॉर्ब कर लेगी और फिर वो खाने में नहीं अच्छे लगेंगे समोसे। तो इस तरह से हमें इन्हें हाई हीट पे ही फ्राई करेंगे। और देखिए इन्हें मैंने अलटते पलटते हुए फ्राई कर लिया है। बहुत ही जल्दी ये फ्राई भी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारा पहला नाश्ता है वो बन के तैयार है। अब हम आपको दूसरा नाश्ता बनाना बताते हैं। तो यहाँ पे जो हमने चार ब्रेड को इस तरह से कट कर लिया है, इसके किनारों को निकाल दिया है क्योंकि इसके किनारे बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, तो इन्हें निकाल दीजिएगा। अब हमने जो स्लरी बनाई थी उसमें हम ब्रेड के स्लाइस को इस तरह से डिप करेंगे और अच्छे से डिप कर लेना है। इसके बाद हम ब्रेड के स्लाइस को इस तरह से निचोड़ देंगे। इसका एक्स्ट्रा पानी हम निकाल देते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा नहीं निचोड़ना है, वरना जो ब्रेड का स्लाइस है टूट जाएगा। अब हमारी जो स्टफिंग है ये हम इसमें रखेंगे और यहाँ पे आपको जितनी स्टफिंग रखनी है रख सकते हैं, जितना बड़ा आपका ब्रेड का स्लाइस है। तो हम अब इसको चारों साइड से फोल्ड कर देंगे और इसे अच्छे से इस तरह से बना लेते हैं। तो आप यहाँ पे बॉल शेप का भी बना सकते हैं या फिर इस तरह से आप बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हम बना लेते हैं, बहुत ही इजी बन जाता है और इसे बच्चे तो बहुत ही चाव से खाते हैं। तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो इन्हें भी हाई हीट पे फ्राई करना है, तो लो या फिर मीडियम हीट पे आपको नहीं फ्राई करना है। तो ब्रेड है तो तेल को एब्जॉर्ब कर लेती है, तो वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो अगर आपको क्रिस्प करना है तो हाई हीट पे ही फ्राई करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक ही स्टफिंग से हम दो तरह का नाश्ता बना सकते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाता है, कोई झंझट नहीं है। तो देखिए दोनों तरह का नाश्ता बन के तैयार है। तो आपको कौन सा नाश्ता पसंद आता है आप ज़रूर बताइए कमेंट में। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और दोनों तरह के नाश्ते को आप ज़रूर ट्राई करें। एक ही स्टफिंग से दो तरह का नाश्ता बनता है, इस तरह से बहुत ही अच्छा लगता है, क्रिस्पी क्रंची चटपटा। लॉकडाउन में इसे ज़रूर ट्राई करें। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब के बाद बेल बटन को प्रेस कीजिए। तो आप लोग भी ट्राई कीजिए इसे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.